पवन अरू के लिए आज का दिन बहुत खास है क्योंकि आज ये कनाइडा निकलने हैं कनाइडा में इवेंट करने का सपना अरुनीता बहुत पहले देख चुकी थी लेकिन उन्हें यकीन नहीं था कि उनका ये सपना एक ना एक दिन जरूर पूरा होगा आज उनका ये सपना पूरा होने वाला है क्योंकि कनाइडा में इने बहुत बड़ा इवेंट मिला है जिससे पूरा करने ये जा रहे हैं ऐसे आप ये तो जानते ही हैं कि आरुन उताब ने करियर को लेकर तो सीरियस हैं साथ ही वो लोगों का एंटरटेइन भी खूप करती हैं वो कोई मौका खाली नहीं जाने देती हैं और कनेडा में भी कुछ रहसा ही करने वाली है उन्होंने पूरी प्लानिंग कर लिए कि वो कनेडा में क्या क्या करने वाली है सुनने में तो ये भी आया है कि वो पावन अरुनिता कनेडा में इवेंट के बाद कुछ दिन और रहेंगे और इंजॉय करेंगे हम आपको इनकी हर एक अपडेट देते रहेंगे कनेडा टूर पर हमारी नजर लगातार बनी रहेगी लेकिन उससे पहले इनका एक क्यूट वीडियो हम दिखा रहे है जी हाँ कनेडा जाने से पहले पावन दीप ने आरुनिता को सामने बैठाल कर गिटार के साथ दिल खुश कर देने वाला गाना गाया इनके साथ दो तीन लोग और भी मौजूद है और पावन का हाथ गिटार पर है लेकिन दिल और नजरें आरुनिता पर हीटी की है वो उनको देख देख कर गाना का रहे है इनका ये रोमैंटिक और क्यूट वीडियो खुब वैरल हो रहा है खुब पसंद किया जा रहा है आपको इनका ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं पवन्दी परुनिता की छूटी सी रोमैंटिक वीडियो सामने आई है जिसने फैंस के दिलों की धरकने बढ़ा दी है ये वीडियो लंदन ये अपोट का बताया जा रहा है जब ये मुंबई के लिए लौट रहते उस वक्त इनकी फ्लाइट के लिए काफी वक्त था ऐसे में शाइली ने अपने यूट्यूब चैनल के लिए वीडियो शूट किया लेकिन शाइली ने कुछ ऐसा शूट कर लिया जो अभी तक फैंस को नहीं पता था पवन का वो रूप लोगों ने देख लिया जो अब तक किसी ने नहीं देखा था फैंस खुद पवन का ये रूप देकर हैलान है शाइली को नहीं पता कि उनकी वीडियो में ये सब कैसे और कप कैद हो गया शाइली की वीडियो में पवन को फ्लाइंग केस करते देखा गया वो भी आरूनीता को जी यहां पहले तो पवन अरू दोरो अपना लंदन का एक्सपीरियंस बताते हैं अपने इवेंट के बारे में बताते हैं और लंदन की खुब सूरत जंगे भी शेयर करते हैं दोरों बताने कि लंदन में इन्होंने खुब टाइम स्पैंड किया खुब मौच मस्ती की और धेर सारे इवेंट करने का मौका मिला लंदन के इवेंट से इनकी फैन फॉलॉइंग और भी जादा बढ़ चुकी है ये सब बात करते करते पवन अरुनीता की तरह फ्लाइंग केस करते दिखे इतना ही नहीं यापोर्ट पर पवन अरु के आस पास मडराते दिखे उनकी केरिंग करते दिखे वो अरुनीता के साथ पोस देते नज़रा है इसके अलावा फ्लाइट में भी जब अरु भूकी होती हैं तो पवन उनसे पूस्ते कि क्या तुम खाना खाओगी अरु पवन की एक केरिंग बहुत पसंद की जा रही है दोनों बहुत क्यूट लग रहे हैं इस वीटियो को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक पर क्लिक कर सकते हैं पवन्दी पर उनिता सायली और दानिश के धेर सारे फोटोस सामने आ चुके हैं लंदन को ये भूल नहीं पा रहे हैं इसलिए बहाँ से आने के बाद भी ये वहाँ के यादगार पलो को शेयर कर रहे हैं इन्हें बहां से आने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है लेकिन काफी दिन बाद अब इन्हों ने इंडिया के लिए बैक पैक ही कर लिया है और ये स्टेशन पर उदास चेहरे के साथ दिखाई दिए हाला कि लंदन को ये उदास चेहरे के साथ तो बाय नहीं करते इसलिए इन्होंने स्टेशन पर भी इस टूर की लास्ट सैल्फी ली और लंदन टूर के लास्ट दिन के फोटोज शोशल मीडिया पर खुब वाइरल हो रहे हैं फैंस पल के बिछाए बैट हैं कि कब ये मुंबई आएंगे और कब फिर से इनके ने ने वीडियो सामने आएंगे जब से फैंस को पता चला कि आज ये मुंबई आने वाले हैं तो इनके कुछ जाने वाले मुंबई यार्पोर पर पहुँच चुके हैं और बहां इनका स्वागत करेंगे अब करीब 20-25 दिन बाद ये वापस आ रहें तो स्वागत तो बनता है वैसे तो जादा टाइम नहीं हुआ लेकिन इनके फैंस के लिए ये 20-25 दिन ही साल के बरावर हैं वो क्या है ना कि पवन अरू के फैंस को इनके लिए बहुत लगाब हो गया है और जब किसी से दिल लग जाता है तो उसको लेकर चिंता बढ़ जाती है ऐसा ही कुछ हाल पवन अरू के फैंस का भी है फिलाल तो एयरपोर्ट वाले फोटोस में आप देख सकते हैं कि ये बहुत जल्डी वापस आ रहे हैं लेकिन इनका पूरा ध्यान फैंस पर ही अटका हुआ है कि मुंबई में क्या फिर से इनका वैसा ही स्वागत होगा वैसा ही प्यार भी लेगा पवन दी पारू बिलकुल पास पास ख़ले हुए हैं इनकी पूरी टीम भी साथ में हैं पोटो में पवन अरू बहुत कूल अंदाज में नज़र आने सबने इस टूर को खूब इंज़ करने गए और वहीं से इन्होंने ये फोटो शेर किया है फोटो में पवन दीप खूब सेल्फी लेते नज़र आ रहे हैं इस सेल्फी में पवन अरू निता तो मौजूद हैं इस साथी साहली और तीन लोग और भी हैं जिसमें एक महिला भी है और ये सब इनके नए प्रोज को अफर किया गया जिसकी फोटो सामने आ चुकी है फोटो में आरूनिता का लुक बहुत अलग लग रहा है और ये वैस्टन लुक भी लोगों को पसंद आ रहा है वैसे तो आरूनिता आप तक साड़ी में ही इवेंट पर जा रही थी वैस्टन लुक में भी आरूनिता के फैंस का दिल जीत लिया अरूनिता इस फोटो में लूस टॉप के साथ प्लाजो पैंट पहनी हुई है अरूनिता पर ये कलर खुब सूट कर रहा है पवन भी यल्लो जैकेट के साथ पिंग कैप लगाए हुए फोटो में बहुत क्यूट लग रहे हैं उनकी इस फोटो पर अधे सारे कॉमेंट आ रहे हैं लोग पूछ भी रहे हैं कि क्या ये नया प्रोजेक्ट का हिसा है और नया इवेंट कब आने वाला है आपको बता दें इन्हें अभी कुछ दिन और लंदन में रहना होगा पैसे तो कहा जा रहा था कि इनके लंदन में खत्म हो चुके हैं औ जो कहीं ऐसा नहों कि ये जनवरी और फरवरी तक लंदन में ही रहने वाले हैं और सारे इवेंट निक्टा कर बापस इंडिया लोटेंगे जैसे आपका इस मुद्धे पर क्या कहना है कॉमेंट बॉक्स हमें जरूरू बताएं पवन अरुनिता दानिश और सायली का एक बहुती क्यूट वीडियो सामने आया है जिसे देखने के बाद यकीनन आप कॉमेंट किए बिना रहनी पाएंगे हम बात अरुनिता की कान है जो फिर से लोगों का एंटर्टेंट मेंट करती देखी गई इस बार अरुनिता को पंजाबी स्टक के साथ डान्स करते देखा जा रहा है जिहां अरुनिता दानिश और सायली तीनों आजकर शीशा बड़ा छेरता गाने पर बिंदास होकर डान्स कर रहे हैं पवन अरु की नए प्रोजेक्ट की फोटो सामने आ गई हैं मतलब जल्दी इनका एक और धमाकेदार इविंट होने वाला है जिसको लेकर ये मीटिंग करने गए और वहीं से इन्हों ने ये फोटो शेर किया है फोटो में पवन दीप खोष सेल्फी लेते नजर आ रहे हैं इस सेल्फी में पवन अरुनिता तो मौजूद है ही साथी साहिली और तीन लोग और भी है जिसमें एक महिला भी है और ये सब इनके नए प्रोजेक्ट से जुड़े लोग हैं लंदन में पवन अरु को लगातार नए प्रोजेक्ट मिले हैं और फिर से नए प्रोजेक्ट क उफर क्या गया, जिसकी फोटोस सामने आ चुकी है, फोटोस में आरॉनिता का लुप बहुत अलग लग रहा है। आरॉनिता का ये वेस्टरन लुप भी लोगों को पसंद करती है। वैसे तो आरॉनिता व्ता अप TAK साड़ी में ही इवेंट पर जा रही थी। वेस्टन लुक ने भी अरुनिता के फैंस का दिल जीत लिया अरुनिता इस फोटो में लूस टॉप के साथ प्लाजो पैंट पहनी हुई है पवन अरु का एक खुबसूरत वीडियो निकल कर सामने आया जो उनके रात के इवेंट का बताया जा रहा है यहां लंदन में एक इवेंट के दौरान पवन अरु रोमेंटिक अंदास में नज़र आए और यहां भी अरु की केरिंग करते नज़र आए पवन जी हां आज तो पवन को अरु के हाथों से चॉकलिट खिलाते हुए रंगे हाथों पकड़ा गया जब पवन अरु का यह लाड़ प्यार कैमरे में कैद होता देखा जाता है तो पवन कुछ देर के लिए चॉक जाते हैं और वो फौरन अपना हाथ हटा लेते हैं जी यहां वीडियो में आप देख सकते हैं पवन अरु अपने इवेंट के लिए तयार खड़े होते हैं यह स्टेज के पीछे उस वीच मस्ती के मून में आ जाते हैं